हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम कक्षा तीन की कार्यपत्रिका क्रम संख्या 18 देखेंगे। दिनांक है इसकी सात February 2022, चौथा सप्ताह चल रहा है। वर्कशीट की थीम है चित्रात्मक कथा। आइए देखते हैं आज की वर्कशीट के द्वारा हमें क्या नया सीखने को मिलता है। तो शुरू करते हैं। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे, अपने घर में सुरक्षित होंगे, ठीक है, और अच्छा अपना काम अच्छे से कर रहे होंगे। तो हेलो बच्चों, मैं हूँ मक्कू, टर टर का गाता हूँ गाना, एक चिड़िया की कहानी आपको चाहता हूँ सुनाना। जो थी बड़ी सयानी और जिसने बार बार मुसीबत आने पर भी हार नहीं मानी। तो अच्छा लगा ना ये जो लिखा हुआ है राइमिंग वर्ड से, दुकान शब्दों से मिलाकर एक छोटा सा लाइन लिखी हुई है। ये देखो ये कौन है, ये टर्टल कौन करता है, फ्रॉक करता है, ठीक है। तो ये मेंढक बोल रहा है आपसे, कहानी सुनाना चाहता है आपको। तो आज की वर्कशीट में भी कहानी दी गई है। हम हर बार हर वर्कशीट में बहुत मज़ेदार मज़ेदार कहानियाँ और पोएम्स पढ़ते हैं। आज की वर्कशीट में भी ऐसी ही मज़ेदार कहानी दी गई है। करना क्या है आपको एक बार मैं रीड करके सुनाती हूँ, समझाती हूँ, फिर आप खुद से इस पूरी कहानी को रीड करोगे जिससे आपकी रीडिंग अच्छी हो सके, ठीक है, और भी बेटर हो सके, ठीक है ना। तो चलिए अब मैं रीड करती हूँ स्टोरी। उससे पहले अगर आप दूसरे देशों की भाषाएं बोलना सीखना चाहते हैं तो ऐसे पांच बेस्ट ऐप जिनसे आप बाहर के देशों की लैंग्वेज सीख सकते हैं, for example English, Spanish, German, Italian, कोई भी आपकी फेवरेट लैंग्वेज, ठीक है। तो ऐसे फाइव बेस्ट ऐप्स जो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल हैं, एक वीडियो में बताए गए हैं जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगी, आप जाकर ज़रूर देख लीजिएगा उसको, काफ़ी हेल्पफुल वीडियो है, ठीक है। अब हम अपनी स्टोरी को रीड करते हैं। मैं हूँ एक सुंदर चिड़िया, बनाना है मुझे घोंसला बढ़िया, जिसे बनाऊंगी पेड़ के ऊपर, उसमें आराम करूंगी दिन भर, ठीक है। उफ, क्या ये भूकंप है आया, पीठ खुजलाकर हाथी ने मेरा घोंसला क्यों गिराया। तो हाथी ने घोंसला गिरा दिया है चिड़िया का, तो उसे लगा कि भूकंप आ गया है, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पर, अरे सफेदी वाले भैया यह क्या किया, खिड़की पर मेहनत से बनाए घोंसले को तुमने फेंक दिया, ठीक है। तो चिड़िया का घोंसला बार बार कोई ना कोई तोड़ रहा है यहाँ पर, ठीक है। देखी मेरी समझदारी, इन गुब्बारों से लटका दिया अपना घोंसला, अब कौन तोड़ सकता है इसे भला, यहाँ पर चैन से रहूंगी, बिना पंख हिलाए उड़ती रहूंगी, ठीक है। तो ये इसने किया क्या, देखो बड़ी फनी भी स्टोरी है और काफ़ी अच्छी भी है। देखो यहाँ पर एक चिड़िया है, आराम से वो सोच रही है मैं अपना घोंसला बनाऊंगी। अभी उसका घोंसला कहाँ पर है, पेड़ पर है। हाथी ने आकर उसका घोंसला गिरा दिया। उसके बाद क्या किया, जो सफ़ेदी वाले भैया हैं उन्होंने इसका घोंसला गिरा दिया। फिर क्या हुआ, इसने सोचा कि अरे यार सब मेरा घोंसला गिरा रहे, कुछ तरकीब निकालनी पड़ेगी। तो इसने क्या किया, अपने घोंसले को ही इतने सारे गुब्बारों से बांध दिया। अब देखो पंख भी नहीं उड़ाए इसने, पंख बिना उड़ाए ही गुब्बारों से इसका घोंसला उड़ गया ऊपर, ठीक है। और आराम से यहाँ पर सो रही है, कोई भी अब इसको डिस्टर्ब ही नहीं कर सकता, ठीक है।
अब देखते हैं प्रश्न एक। बच्चों के चिड़िया का गुब्बारे पर घोंसला बनाने का फैसला सही था। अगर आप चिड़िया की जगह होते तो घोंसला कहाँ बनाते? तो आंसर देखिए इसका, दिखाती हूँ मैं आपको। चिड़िया का गुब्बारे पर घोंसला बनाने वाला फैसला गलत था, क्योंकि वह गुब्बारे फूट भी सकते थे और उसकी हवा भी निकल सकती थी। मैं अगर चिड़िया की जगह होती या होता तो मैं अपना घोंसला किसी सुरक्षित जगह पर बनाती। अगर आप गर्ल हैं तो बनाती लिखेंगे, बनाता लिखेंगे अगर आप बॉय हैं तो, ठीक है। तो देखो स्टूडेंट्स, वैसे तो ये फ़नी के लिए कहानी आपको ये दे रखी है, लेकिन मतलब इसमें उसने घोंसला जो बनाया वो गुब्बारों पर बनाया, ठीक है, लेकिन गुब्बारे फूट सकते हैं, दूसरी चिड़िया आएंगी, फूट सकते हैं गुब्बारे, एरोप्लेन से फूट सकते हैं, घोंसले की टक्कर हो सकती है, घोंसला टेढ़ा मेढ़ा होकर गिर सकता है, या फिर बैलून में से हवा निकल सकती है तो छेद हो सकता है, तो घोंसला नीचे ही गिरेगा ना जाकर, फिर चिड़िया की जान को भी खतरा है। तो मतलब उसे ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर मैं होती तो सुरक्षित जगह पर घोंसला बनाती, ठीक है। आप अपने आंसर में या तो यही आंसर लिख दीजिए जो मैं आपको दिखा रही हूँ, नहीं तो अगर आप होते कुछ और करते तो लिख सकते हैं यहाँ पर कि क्या करते, ठीक है। प्रश्न दो, बच्चों चिड़िया के घर को हम घोंसला कहते हैं। नीचे दिए गए चित्र में दिए गए जानवरों के घरों के नाम लिखिए। तो घोड़ा, घोड़ा कहाँ रहता है? अस्तबल में। ये कौन है? मंकी, मंकी यानी बंदर। ये कहाँ रहता है? पेड़ पर। नॉर्मली आपने देखा होगा। ये है हमारी कॉक यानी कि जो कुकड़ू को करती है मुर्गी। फिर ये दड़बा में रहती है, हिंदी में बोलते हैं। ये हमारा क्या है? चूहा, इस ये बिल में रहता है, ठीक है ना। तो ये हमारे कुछ जानवर थे, इनके हमने नाम लिखे हैं। नाम आप लिख सकते हैं, इनके हमने घर के नाम यहाँ पर पूछे थे इसलिए हमने घर के नाम लिखे हैं। अगर आप चाहें तो अपनी कॉपी में इनको ड्रॉ कर सकते हो, अगर आपको ड्रॉ नहीं करना तो आप क्या कीजिए, इनके नाम लिख दीजिए। जैसे घोड़ा, घोड़ा के बाद में इसका घर है अस्तबल। फिर इसको अगर ड्रॉ नहीं करना तो आप ड्रॉ मत कीजिए, इसका नाम लिख दीजिए बंदर, बंदर का घर है पेड़, ठीक है। इसका नाम लिख दीजिए मुर्गी, इसका घर है दबड़ा, दड़बा, ठीक है। तो इस तरीके से आप कीजिएगा अगर आप ड्रॉ नहीं करना चाहते तो, ठीक है। तो आज की worksheet यहीं कंप्लीट होती है एंड I hope आपको worksheet समझ आई होगी। इस वीडियो से अगर आपको worksheet करने में, समझने में थोड़ी सी भी हेल्प मिली हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you for watching.